हेलो स्टूडेंट्स, आज हम Hindi में कक्षा सात में पाठ पंद्रह नीलकंठ उसका तीसरा भाग पढ़ेंगे। नीलकंठ और राधा की सबसे प्रिय ऋतु तो वर्षा ही थी। मेघों के उमड़ आने से पहले ही वे हवा में उसकी सजल आहट पा लेते थे और तब उनकी मंद केका की गुंज अनुगुंज तीव्र से तीव्रतर होती हुई मानो बूंदों के उतरने के लिए सोपान पंक्ति बनने लगती थी। मेघ के गर्जन के ताल पर ही उसके तन्मय नृत्य का आरंभ होता और फिर मेघ जितना अधिक गरजता, बिजली जितनी अधिक चमकती, बूंदों की रिमझिमाहट जितनी तीव्र होती जाती, नीलकंठ के नृत्य का वेग उतना ही अधिक बढ़ता जाता और उसकी केका का स्वर उतना ही मंद से मंद्रातर होता जाता। वर्षा के थम जाने पर वह दाहिने पंजे पर दाहिना पंख और बाएँ पर बायां पंख फैलाकर सुखाता। कभी कभी वे दोनों एक दूसरे के पंखों से टपकने वाली बूंदों को चोंच से पी पी कर पंखों का गीलापन दूर करते रहते। इस आनोत्सव की रागिनी में बेमेल स्वर कैसे बज उठा, यह भी एक करुण कथा है। नीलकंठ और राधा की प्रिय ऋतु थी वर्षा। मेघों के आने से पहले ही हवा में सजल आहट पा लेते थे। वर्षा होते ही मोर का गोलाई में पंख फैलाकर नृत्य करना मनभावन होता था। मेघ के गर्जन के ताल पर ही तन्मय नृत्य आरंभ होता। फिर जितना मेघ अधिक गरजता, जितनी बिजली चमकती, बूंदों की रिमझिम जितनी अधिक होती, नीलकंठ के नृत्य का वेग भी वैसे ही बढ़ता जाता। एक दिन मुझे किसी कार्य से नकास खोने से निकलना पड़ा और बड़े मियाँ ने पहले के समान कार को रोक लिया। इस बार किसी पिंजरे की ओर नहीं देखूँगी, यह संकल्प करके मैंने बड़े मियाँ की विरल दाढ़ी और सफ़ेद डोरों से कान में बंधी ऐनक को ही अपने ध्यान का केंद्र बनाया। पर बड़े मियाँ के पैरों के पास जो मोरनी पड़ी थी उसे अनदेखा करना कठिन था। मोरनी राधा के समान ही थी। उसके मूंद से बंधे दोनों पंजों की उंगलियाँ टूटकर इस प्रकार एकत्रित हो गई थी कि वह खड़ी ही नहीं हो सकती थी। एक दिन किसी काम से लेखिका को, लेखिका नखास कोने से निकली तो बड़े मियाँ ने कार को रोक लिया और उन्हें एक मोरनी दिखाई जिसके पंजों की उंगलियाँ टूटी हुई थी। लेकिन लेखिका ने यह संकल्प किया था कि वो किसको उनकी दाढ़ी और सफ़ेद डोरों से कान में बंधी ऐनक को ही अपने ध्यान का केंद्र बनाया। पर बड़े मियाँ के पैरों के पास जो मोरनी पड़ी थी उसे अनदेखा करना भी बहुत कठिन था। और जो मोरनी थी वो राधा के समान ही थी, लेकिन उसकी उंगलियाँ जो क्या थी वो टूटी हुई थी।
बड़े मियाँ की भाषण मेल फिर दौड़ने लगी। देखिए गुरुजी, कमबख्त चिड़ी मार ने बेचारी का क्या हाल किया है। ऐसे कभी चिड़िया पकड़ी जाती है? आप न आई होती तो मैं उस, उसी के सिर पर इसे पटक देता, पर आपसे भी यह अधमरी मोरनी ले जाने को कैसे कहूँ? सारांश यह कि सात रुपए देकर मैं उसे अगली सीट पर रखवा कर घर ले आई और एक बार फिर मेरे पढ़ने लिखने का कमरा अस्पताल बना। पंजों की मरहम पट्टी और देखभाल करने पर वो महीने भर में अच्छी हो गई। उंगलियाँ वैसी ही टेढ़ी मेढ़ी रही, परंतु वो ठूंठ जैसे पंखों, पंजों पर डगमगाती हुई चलने लगी। तब उसे जाली घर में पहुँचाया गया और नाम रखा गया कुब्जा। अब बड़े मियाँ की जो भाषण मेल थी वो फिर से शुरू हो गई। वो कहने लगे कि देखिए गुरुजी, चिड़ी मार ने बेचारे का क्या हाल कर दिया है। ऐसे कभी चिड़िया पकड़ी जाती है? आप न आई होती तो मैं उसी के सिर पर इसे पटक देता, लेकिन आपसे भी यह अधमरी मोरनी ले जाने के लिए कैसे कहूँ? लेकिन लेखिका ने सात रुपये देकर उसे अगली सीट पर रखवा कर वो अपने घर पर ले आई। और एक बार फिर से जो लेखिका का कमरा था वो क्या बन गया? पढ़ने लिखने का कमरा अस्पताल बन गया। पंजों की मरहम पट्टी और देखभाल करने पर महीने भर में वो मोरनी अच्छी हो गई। उंगलियाँ वैसी ही टेढ़ी मेढ़ी रही, परंतु वो ठूंठ जैसे पंखों पर डगमगाती हुई चलने लगी। तब उसे जाली घर में पहुँचाया गया और उसका नाम रखा गया कुब्जा। नाम के अनुरूप वह स्वभाव से भी कुब्जा ही प्रमाणित हुई। अब तक नीलकंठ और राधा साथ साथ रहते थे। अब कुब्जा उन्हें साथ देखते ही मारने दौड़ती। चोंच से मार मारकर उसने राधा की कलगी नोच डाली, पंख नोच डाले। कठिनाई यह थी कि नीलकंठ उससे दूर भागता था और वह उसके साथ रहना चाहती थी। न किसी जीव जंतु से उसकी मित्रता थी और न वह किसी को नीलकंठ के समीप आने देना चाहती थी। उसी बीच राधा ने दो अंडे दिए, जिनको वो पंखों में छिपाए बैठी रहती थी। पता चलते ही कुब्जा ने चोंच मार मार कर राधा को ढकेल दिया और फिर अंडे फोड़ फोड़ कर ठूंठ जैसे पैरों से सब और छितरा दिए। अब जैसा ही उसका नाम था तो वह स्वभाव से ही कुब्जा ही प्रमाणित हुई। अब नीलकंठ, अब तक नीलकंठ और राधा साथ साथ रहते थे, अब कुब्जा उन्हें साथ देखते ही क्या करती थी? मारने दौड़ती थी। चोंच से मार मार कर उसने राधा की कलगी नोच डाली, पंख भी उसके नोच डाले। कठिनाई यह थी कि नीलकंठ उससे दूर भागता था और वह उसके, यानी कुब्जा उसके साथ रहना चाहती थी। न किसी जीव जंतु के साथ भी उसकी मित्रता नहीं थी और न ही वो किसी को नीलकंठ के समीप यानी कि पास आने देना चाहती थी। उसी बीच राधा ने दो अंडे दिए थे तो कुब्जा ने वो अंडे भी फोड़ डाले।
इस कलह और कोलाहल से और उससे भी अधिक राधा की दूरी से बेचारे नीलकंठ की प्रसन्नता का अंत हो गया। कई बार वह जाली के घर से निकल, जाली के घर से निकल भागा। एक बार कई दिन भूखा प्यासा आम की शाखाओं में छिपा बैठा रहा, जहाँ से बहुत पुचका, पुचकार कर मैंने उतारा। एक बार मेरी खिड़की की सेड़ पर छिपा रहा। मेरे दाना देने जाने पर वह सदा की भांति पंखों को मंडलाकर बनाकर खड़ा हो जाता था, पर उसकी चाल में थकावट और आँखों में एक शून्यता रहती थी। अपनी अनुभवहीनता के कारण ही मैं आशा करती रही कि थोड़े दिन बाद सब में मेल हो जाएगा। अंत में तीन चार मास के उपरांत एक दिन सवेरे जाकर देखा कि नीलकंठ पूंछ पंख फैलाए धरती पर उसी प्रकार बैठा हुआ है जैसे खरगोश के बच्चों को पंखों में छिपाकर बैठ, बैठता था। मेरे पुकारने पर भी उसके न उठने पर संदेह हुआ। अब इस कलह और कोलाहल से और उससे भी अधिक राधा की दूरी से बेचारे नीलकंठ का नीलकंठ की प्रसन्नता का अंत हो गया। कई बार वह जाली घर से निकल भागा था। एक दिन भूखा प्यासा आम की शाखाओं पे छिपा बैठा रहा, जहाँ से बहुत ही पुचकार कर लेखिका ने उसे नीचे उतारा और एक बार वो खिड़की के सेड़ पर भी छिप गया था। मेरे दाना देने जाने पर, यानी लेखिका ने जब दाना देने जाने पर भी वो हमेशा की भांति पंखों को मंडलाकर बनाकर खड़ा हो जाता था, पर उसकी चाल में अब थकावट और आँखों में एक प्रकार की शून्यता दिखती थी। अपनी अनुभवहीनता के कारण लेखिका ऐसी आशा करती थी कि थोड़े दिन बाद इन सब में एक मेल हो जाएगा। अंत में तीन चार मास के उपरांत एक दिन जब सवेरे जाकर देखा कि नीलकंठ पूंछ फैलाए धरती पर उसी प्रकार बैठा है जैसे खरगोश के बच्चों को पंखों में छिपाकर बैठा था। लेखिका के पुकारने पर भी उसके न उठने पर उन्हें संदेह हुआ। वास्तव में नीलकंठ मर गया था। क्यों का उत्तर तो अब तक नहीं मिल सका है। न उसे कोई बीमारी हुई, न उसके रंग बिरंगे फूलों के स्तबक जैसे शरीर पर किसी चोट का चिन्ह मिला। मैं अपने साल में लपेटकर उसे संगम ले गई। जब गंगा की बीच धार में उसे प्रवाहित किया गया, तब उसके पंखों की चंद्रिकाओं से बिंबित प्रतिबिंबित होकर गंगा का चौड़ा पाट एक विशाल मयूर के समान तरंगित हो उठा। नीलकंठ के न रहने पर राधा तो निश्चय सी कई दिनों, कई दिन कोने में बैठी रही। वह कई बार भागकर लौट आया था। अतः वह प्रतीक्षा के भाव से वास्तव में नीलकंठ मर गया था। क्यों मर गया, उसका उत्तर अब तक नहीं मिल सका है। न उसे कोई बीमारी थी, न उसके रंग बिरंगी फूलों शरीर पर किसी चोट का चिन्ह मिला। तो लेखिका उसे अपने साल में लपेटकर गंगा की बीच धार में उसे प्रवाहित कर दिया। नीलकंठ के न रहने पर राधा तो निश्चेसी कई दिन तक कोने में बैठी रही। वह कई बार भाग भाग कर लौट आया था। अतः वह प्रतीक्षा के भाव से द्वार पर दृष्टि लगाए रहती थी, पर कुब्जा ने कोलाहल के साथ खोज ढूंढ आरंभ की। खोज के क्रम में वह प्रायः जाली का दरवाज़ा खुलते ही बाहर निकल आती आती थी और आम, अशोक, कचनार आदि की शाखाओं में नीलकंठ को ढूंढती रहती थी। एक दिन आम से उतरी ही थी कि कजली सामने पड़ गई। अल्सेशन कुत्ती, वो कजली है। स्वभाव के अनुसार उसने कजली पर भी चोंच से प्रहार किया। परिणामतः कजली के दो दांत उसकी गर्दन पर लग गए। इस बार उसका कलह कोलाहल और द्वेष प्रेम भरा जीवन बचाया न जा सका। परंतु इन तीन पक्षियों ने मुझे पक्षी प्रकृति की विभिन्नता का जो परिचय दिया है, वो मेरे लिए विशेष महत्व रखता है। कुब्जा ने कोलाहल के साथ खोज ढूंढ आरंभ की। खोज के क्रम में वह प्रायः जाली का दरवाज़ा खुलते ही बाहर निकल जाती थी। वो आम, अशोक, कचनार आदि की शाखाओं पर नीलकंठ को ढूंढती रहती थी। अब एक दिन आम से उतर रही थी कि जो कजली यो अल्सेशन कुत्ती उसके सामने पड़ गई और स्वभाव के अनुसार उसने कजली पर भी चोंच के प्रहार किए। तो कजली के दो दांत उसकी गर्दन पर लग गए और इस बार उसका कलह कोलाहल और द्वेष प्रेम भरा जीवन बचाया न जा सका। परंतु लेखिका कहती है कि इन तीन पक्षियों ने उन्हें पक्षी प्रकृति की विभिन्नता का जो परिचय दिया है, वह उनके लिए विशेष महत्व रखता है। राधा अब प्रतीक्षा में ही दुकेली है। आषाढ़ में जब आकाश मेघाच्छन्न हो जाता है, तब वह कभी ऊँचे झूले पर और कभी अशोक की डाल पर अपनी केका को तीव्रतर करके नीलकंठ को बुलाती रहती है। राधा अब प्रतीक्षा में ही दुकेली है। आषाढ़ में जब आकाश मेघाच्छन्न हो, हो जाता है, तब वह कभी ऊँचे झूले पर और कभी अशोक की डाल पर अपनी केका को तीव्रतर करके नीलकंठ को बुलाती रहती है। तो बच्चों, ये था हमारा नीलकंठ पाठ जो यहाँ पर ख़त्म होता है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you.